पीएम Narendra Modi राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मंगलवार को बांसवाड़ा जिले के मानगढ़ धाम में आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने के लिए मंच साझा किया। इस दौरान सरकार ने एक बयान जारी कर बताया कि पीएम मोदी ने राजस्थान के मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया। बताते चलें, इससे पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत पीएम मोदी को दो बार पत्र लिखकर मांग कर चुके थे कि मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया जाए ताकि गोविंद गुरु को सच्ची श्रद्धांजलि दी जा सके। मानगढ़ की गौरव गाथा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने संबोधन में कहा, दुर्भाग्य से आदिवासी समाज के इस बलिदान को इतिहास में जो जगह मिलनी चाहिए वो नहीं मिली। आज देश उस कमी को पूरा कर रहा है। भारत का अतीत, इतिहास, वर्तमान और भविष्य आदिवासी समाज के बिना पूरा नहीं होता। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejarival ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि बीजेपी सत्ता के नशे में है, योगा क्लासेस इनके निशाने पर है, मोहल्ला क्लिनिक अगला टारगेट है, ये लोग सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। kejriwal ने कहा कि बीजेपी योगा क्लासेस को बंद करना चाहती है, लेकिन क्लासेस जारी रहेंगी। इसके लिए जो करना पड़ेगा वो करूंगा। भीख मांगकर योगा शिक्षकों को पैसे दूंगा। kejriwal ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में हर अच्छे काम को रोकना चाहती है, लगातार हर काम में अड़ंगा डाल रही, लेकिन दिल्ली की जनता इन लोगों को अच्छे से जवाब देगी। आप मुखिया ने आगे कहा कि जब पंजाब में चुनाव होने थे तब इन्होंने कुमार विश्वास को खड़ा किया, अब गुजरात चुनाव है तो इन्होंने SukeshChandrashekhar को खड़ा कर दिया। बताते चले, पंजाब चुनाव के समय कुमार विश्वास ने Arvind Kejarival को लेकर खालिस्तान से संबंधित बयान दिया था। गुजरात के मोरबी में मच्छू नदी का केबल ब्रिज गिरने से मरने वालों की संख्या 141 हो गई। इनमें से 50 से ज्यादा बच्चे हैं। मौतों के इन डराने वाले आंकड़े के बीच इस घटना के जिम्मेदारों को बचाने का भी खेल शुरू हो गया। सोमवार को पुलिस ने इस केस में जिन 9 लोगों को गिरफ्तार किया उनमें ओरेवा के 2 मैनेजर, 2 मजदूर, 3 सिक्योरिटी गार्ड, 2 टिकट क्लर्क शामिल हैं। पुलिस की एफआईआर में न तो पुल को ऑपरेट करके पैसे कमाने वाले ओरेवा कंपनी का जिक्र है, न तो रेनोवेशन का काम करने वाले देवप्रकाश सॉल्यूशन का। पुल की निगरानी करने के लिए जिम्मेदार मोरबी नगर पालिका के इंजीनियर का भी नाम नहीं है। यानी केवल छोटे कर्मचारियों को हादसे का जिम्मेदार ठहराकर सरकार अपनी पीठ थपथपा रही है। तिहाड़ जेल में बंद ठग SukeshChandrashekhar ने आपके मंत्री सत्येंद्र जैन पर गंभीर आरोप लगाए। उसका आरोप है कि तिहाड़ में सुरक्षा के नाम पर उससे 10 करोड़ रुपए लिए गए। आप नेता को ये पैसा कोलकाता में दिया गया। अब SukeshChandrashekhar के वकील ने इस मामले में उपराज्यपाल को पत्र लिखा। सुकेश ने बताया कि आम आदमी पार्टी के मंत्री पिछले 7 महीनों से दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद हैं। उनके इशारे पर मुझे जेल के डीजी और जेल प्रशासन ने धमकाया। मुझसे इन लोगों ने हाई कोर्ट में दर्ज शिकायत को वापस लेने का दबाव बनाया। SukeshChandrashekhar मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद है। SukeshChandrashekhar ने जेल से एलजी वीके सक्सेना को पत्र लिखकर जैन पर गंभीर आरोप लगाए। एलजी को दिए गए पत्र में सुकेश ने लिखा, दिल्ली सरकार के मंत्री सत्येंद्र जैन मुझे लगातार पैसे लेने के लिए दबाव बना रहे हैं। पिछले 2-3 महीनों के दौरान उन्होंने मुझसे 10 करोड़ रुपए वसूले। सुकेश ने आगे बताया कि ये पूरा पैसा कोलकाता में सत्येंद्र जैन के नजदीकी चतुर्वेदी ने लिया।
राजकुमार राव, हुमा कुरैशी और राधिका आप्टे की आने वाली film Monica oh my darling का ट्रेलर रिलीज हो चुका है। ट्रेलर को देखकर साफ होता है कि फिल्म में सस्पेंस है। यह फिल्म क्राइम थ्रिलर है, जिसमें जबरदस्त कॉमेडी और ड्रामा भी देखने को मिलेगा। फिल्म 11 नवंबर 2022 को ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी। फिल्म के ट्रेलर की शुरुआत हुमा से होती है। रेड लॉन्ग गाउन पहने हुमा काफी ग्लैमरस है। बैकग्राउंड में पिया तू अब तो आजा गाना बजता है। इसके बाद खून की छींटें दिखाई देती हैं। फिर राजकुमार राव को कांच को हाथ से साफ करते दिखाया जाता है। फिल्म में राधिका आप्टे को पुलिस ऑफिसर के किरदार में दिखाया गया, जो सस्पेंस भरे केस को सुलझा रही हैं। फिल्म में अनुपम खेर के बेटे सिकंदर खेर भी हैं। उनका किरदार भी संजीदा दिखाया गया है।